हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? बहुत दिनों बाद कैसे हो semester 4 के स्टूडेंट, कैसे हो bcom सेकेंड ईयर के स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? होपफुली आप बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई भी चल रही होगी क्योंकि आप सेमेस्टर 1 से पढ़ रहे हो। सेमेस्टर 1 में तो आपको समझ नहीं आया कैसे पढ़ना है, सेमेस्टर 2 में आपने पढ़ाई करी लेकिन एग्जाम एंड टाइम पे आपने पढ़ना स्टार्ट किया और एक खुद से प्रॉमिस किया कि मैं सेमेस्टर 3 में स्टार्टिंग से पढ़ूंगा, और सेमेस्टर 3 के अंदर भी आपने एंड में ही पढ़ना स्टार्ट किया और खुद से प्रॉमिस किया कि semester 4 से पढ़ूंगा, और वही गलती semester 4 में आप करने जा रहे हो कि सर मैं अब आ, सेमेस्टर 5 में स्टार्टिंग से पढ़ूंगा। तो आप, मेरा कहना है कि आप जाग जाओ, बहुत कम टाइम बचा है आपके पास, सिर्फ और सिर्फ 70 डेज बचे हैं, 30 दिन मार्च के, 30 दिन अप्रैल के और 10 दिन मई के, मान लो सिर्फ 70 डेज। आपको जान के मतलब कि ये लगेगा कि सर datesheet भी आ चुकी है, आप तो बिल्कुल मतलब कि कॉलेज की मैं बात करूं तो आप तो फ्रेंकली सारी चीजें आपको पता है कि क्या है नहीं है। तो जो अगर मैं आपको बताऊं कि सर जो टाइम है वो 70 दिन है, एग्जाम के आ जाएगा रिजल्ट जब भी आना होगा, टाइम टेबल आ गया तो datesheet यही रहने वाली है। आपके पास जो सब्जेक्ट्स है वो 7 सब्जेक्ट है, datesheet आ भी गई है, कौन कौन सा सब्जेक्ट है, कुछ कोर सब्जेक्ट और कुछ अलग तरीके का सब्जेक्ट। पहला सब्जेक्ट हमारा जीई है, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा सर, 21 मई से आपके एग्जाम है। फिर 28 मई को थोड़ी छुट्टी मिली है ज्यादा, इसमें एंटरप्रेन्योरशिप न्यू, ये bcom प्रोग्राम का datesheet में दिखाने जा रहा हूं, और ये sol रेगुलर और एनसी वेब की datesheet है, मतलब के तीनों जो भी थे हमारे, ठीक है। थोड़ा सा अगर नहीं दिख रहा तो नीचे कर देते हैं, ओहो कहाँ गया, थोड़ा नीचे कर देते हैं, ओके सर ओके। इसके बाद अगला 3 जून को कॉस्ट अकाउंट का पेपर है सर, कॉस्ट अकाउंट जो कि आपका, अगर मेरे से कोई बच्चा पूछता है सर एफएम तो हमने लास्ट में किया था और अच्छे से हो भी गया, तो मैं बोलूंगा एफएम से ये थोड़ा मुश्किल है, तो ये लास्ट मोमेंट पे आप करना चाहोगे तो नहीं होगा, दैट्स वाई अभी से पढ़ना चालू कर दीजिए। इंटरनेशनल बिजनेस भी है आपके पास सर। इसके बाद ये है 6 जून को, और फिर यहाँ पे फिर ज्यादा छुट्टी मिल रही है कुछ कुछ जगह पे, और ये आपके सैक और वैक और ए ई सी है जिसके अकॉर्डिंग आपको चलना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं बहुत सिंपल सी और सीधी सी बात आप सभी बच्चों को बताना चाहता हूं, सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूं कि डोंट, आप एक प्रॉमिस आप ब्रेक कर चुके हो, फिर से दूसरे प्रॉमिस को भी आप ब्रेक मत करो, आप पढ़ना स्टार्ट कर दो। जो आप प्लेज आज से लोगे, रजिस्टर, पेन, बुक्स वगैरह, सबके बुक्स वगैरह मैंने बता दिए हैं, जिनको नहीं मिल रहा बुक्स के लिंक भी मैंने डाले हुए हैं, ठीक है ना। 10 ईयर ले लेना है। सभी की क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी है, इंटरनेशनल बिजनेस की भी क्लास स्टार्ट हो चुकी है लाइव में, कॉस्ट की भी स्टार्ट हो चुकी है सर। एंटरप्रेन्योरशिप ये सेल्फ करने पड़ेंगे, बाकी सेल्फ करने पड़ेंगे। और सर यूट्यूब पे आपने देखा होगा मैं कॉस्ट की वीडियो रेगुलरली डाल ही रहा हूं।
और मेरी कोशिश है कि इंटर इंटरनेशनल बिजनेस की भी यूट्यूब पे बहुत जल्दी आ जाए क्लासेस आपकी। तो होपफुली आप एंजॉय कर रहे होगे। अब वेट कर रहे होंगे सर bcom ऑनर्स वाले बच्चे, तो bcom ऑनर्स का पेपर क्योंकि रेगुलर कॉलेज का और एसओएल का थोड़ा सा अलग रहता है थोड़ा माहौल। सर 9 जून से स्टार्ट है, पहला हमारा बिजनेस स्टैटिक्स है, थोड़ा सा ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट और ध्यान देने वाला है और कोर सब्जेक्ट भी है ये। इसके बाद आपका एसीई, इसका तो कुछ कह ही नहीं सकते। 21 तारीख को फिर कॉस्ट अकाउंट है आपका, फिर बिजनेस कम्युनिकेशन है, इंटरनेशनल बिजनेस है, ये मैं बात कर रहा हूँ सोएल जो मिला है उनके, इंटरनेशनल बिजनेस फाइनेंशियल लिटरेसी, ये थोड़ा सा टफ हो सकता है आपका जो पहली बार पढ़ोगे। इसके बाद कॉस्ट अकाउंटिंग थोड़ा सा आपका ऐसा हो सकता है, और इंग्लिश तो आप पढ़ ही लोगे, मैं जानता हूँ अच्छे से। तो ये सारे के सारे आपके सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपके bcom ऑनर्स के अंदर एसओएल वाले बच्चों की डेट शीट है 9, 16, 21, 23, 22। बहुत सारे बच्चे डेट शीट को लेके बहुत चिंतित है कि सर हमें समझ ही नहीं आ रहा हमारा क्या है, तो मैंने इसलिए अलग अलग कर दिया। ये मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा सेपरेटली, ठीक है सर। इसके बाद bcom ऑनर्स रेगुलर की बात करें सर, ये 9 जून से है, लेकिन ये तो 21 मई से रेगुलर का पहले स्टार्ट है, 28, 30 और ये इसके अंदर सर बिजनेस स्टैटिक्स पहले है, वहां पे भी बिजनेस स्टैटिक्स पहले है। इसके बाद फिर सर कॉस्ट अकाउंट है, यहाँ एक पेपर के बाद कॉस्ट अकाउंटिंग है और ये आईबी है। तो होपफुली मैं सभी बच्चों को मैंने बोला ही जैसे कि भैया अब आपके पास बहुत कम टाइम बचा है, पढ़ने लगिए। जो बच्चे YouTube पे बहुत अच्छे से स्टार्टिंग में है, नो नीड टू एनी कहीं इधर जाना उधर जाना, आप YouTube पे अच्छे से पढ़ते रहिए, लेकिन सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जो बच्चों ने अभी तक पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है वो भी अब YouTube पे अगर सिस्टमेटिक वीडियो डाल रहा हूं वो पढ़ सकते हैं। तीसरा, जो बच्चे वीक थे आपके इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में या पीछे बहुत गलतियां करी जिससे अकाउंट खराब हो गया है, तो उन सभी बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ना एक कोर्स, जैसे हमारा तो कोर्सेस रहता ही है, लाइव कोर्स में क्या रहता है सर, आपका लाइव भी रहता है, प्लस आपका डाउट भी हो जाता है इसके अंदर, और प्लस आपका यहाँ पे पीडीएफ के नोट्स भी मिल जाते हैं, प्लस जो फाउंडेशन बैच है इसमें ट्वेल्थ वाले भी स्टडी मटेरियल और इलेवेंथ वाले जो आपके लिए बेनिफिशियल है वो भी दे दिया जाता है। इस बात का आपको ध्यान होना चाहिए। तो ये टोटल मिला के ओवरऑल लाइव क्लासेस है। कोर्स की फीस बता दीजिए सर, पांच सौ रुपए मात्र एक सब्जेक्ट की फीस है। जिस बच्चे को ज्वाइन करना है वो कर सकता है ज्वाइन, नहीं तो मैं यूट्यूब पे तो आपके साथ हूं ही हमेशा, और यूट्यूब पे मैं आपको पढ़ाऊंगा, चाहे हम पेड में पढ़ाएं चाहे ना पढ़ाएं, यूट्यूब पे तो हम पढ़ाते रहेंगे। और रहा बात आपका पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये एक सब्जेक्ट का है। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर दे रखा है, आप वहां से जाके आप पता कर सकते हो, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो बस मुझे आपको यही जानकारी देना था। वो काम मत करना एग्जाम वाले दिन, एक और कसम मत खाना कि नेक्स्ट सेमेस्टर से पढ़ेंगे। ये टाइम है, बहुत कम दिन है, सत्तर दिन है, एक सब्जेक्ट को दस दिन में खत्म करना है, जो कि नॉट इजी. अगर मैं बात करूं तो बहुत टफ चैलेंजिंग है आपके सामने, और इस चैलेंज को आपको अभी से ही करना पड़ेगा, दो से ढाई घंटा डेली पढ़ना पड़ेगा, तभी क्लियर कर सकते हो, अदरवाइज फिर इम्पॉसिबल हो जाएगा एक पल को आगे।
तो चलिए thank you so much video को देखने के लिए, दोस्तों को भी अवेयर करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ तो मैं डेली मिलता ही हूँ चैप्टर के साथ, उस चैप्टर को सीक्वेंस से देखिए और नोटिंग जरूर करिएगा आप, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।